हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे चैप्टर नंबर 15 की, जिसका टाइटल है एयर अराउंड अस। और इसमें हम बात करेंगे इससे जुड़े हुए क्वेश्चन आंसर की Explanation की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा first question, what is the composition of air, कि जो हवा है वो किन किन चीज़ों से मिलकर के बनी है। तो इसका आंसर देखते हैं। Composition of air, air is a mixture of many gases. हवा बहुत सारी गैसेज का क्या है, एक मिक्सचर है, जिसमें से 78% नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% है, वाटर वेपर 0.4% है और डस्ट पार्टिकल की अगर बात करें तो ये रह जाता है 0.57%। तो ये कुछ कंपोजिशन है जो एयर को बनाती हैं। Question number second, which gas in the atmosphere is essential for respiration. सांस लेने के लिए, सांस लेने की जो प्रोसेस है उसको पूरा करने के लिए कौन सी गैस नेसेसरी है? तो आंसर है oxygen. Question number three, how will you prove that air support burning. हम किस तरह से यह साबित करेंगे कि जो ऑक्सीजन होती है या फिर एयर होती है वो जलाने में मदद करती है? आंसर हमारा रहेगा इसका, two lighted candles are taken. हमने दो जलती हुई मोमबत्तियां ली। One candle fixed in a tumbler containing water. एक को हमने कहाँ पर रख दिया, जहाँ पर पानी है। Then candle is covered with a inverted glass. और दूसरा एक ग्लास लिया जिसको खाली लेना है और उसको उल्टा करके हमने उसके ऊपर रख दिया। After some time the covered candle gets extinguished and water rises up to one divide by five. यहाँ पर ये कहता है कि हमने जो अरेंजमेंट की थी कि एक मोमबत्ती को हमने पानी में रखा था और उस मोमबत्ती को फिर हमने एक इन्वर्टेड ग्लास से रख दिया था, यानी ग्लास को उल्टा करके उसके ऊपर रख दिया था। तो धीरे धीरे देखते हैं कि मोमबत्ती धीरे धीरे बुझ जाती है और जैसे वो बुझी वो पानी इंक्रीज हो जाता है, अपनी हाइट को बढ़ा लेता है, ऊपर चढ़ जाता है पानी। This show that oxygen is necessary for burning because one by five is oxygen. और यहाँ से यह पता चलता है कि कुछ पार्ट ऑक्सीजन ज़रूरी थी और वो जल चुकी है, उसकी जगह को भरने के लिए ही पानी ऊपर की तरफ चढ़ गया है। बिल्कुल सिंपल प्रोसेस थी। एक बार मैं फिर से बताता हूँ। एक आपने मोमबत्ती लेनी है और उसको पानी में रख देना है।
और उसके ऊपर आपने एक खाली गिलास रखना है इन्वर्टेड उल्टा करके। तो जैसे जैसे वो मोमबत्ती है जलती रहेगी और ग्लास में प्रेजेंट मोस्टली ऑक्सीजन को क्या कर देगी, वो ख़त्म कर देगी। फिर जितनी ऑक्सीजन ख़त्म हुई है वो जगह खाली होगी और उसकी जगह फिर कौन ले लेगा, पानी ले लेगा। और इससे हमने प्रूव किया कि ऑक्सीजन की जगह पानी ने ली है, इसका मतलब वहाँ पर ऑक्सीजन थी। Question number four, how will you show that air is dissolved in water? हम किस तरह से बताएँगे कि पानी में हवा घुली हुई है? तो चलिए इसका आंसर समझते हैं। When a tumbler containing water is heated, tiny bubbles appear on the inner side. जब हम एक पानी से भरे हुए कंटेनर को गर्म करते हैं तो वो उसमें बबल्स बनना शुरू हो जाती हैं। ये जो बुलबुले बने हैं ये और कुछ नहीं होता, ये एयर होती है जो बाहर निकलना चाहती है पानी से। These bubbles appear before the water start boiling. ये तब दिखाई देती हैं जब पानी उबलना स्टार्ट नहीं हुआ। So these must be air bubble, इसलिए ये हम कह सकते हैं ये क्या थे, एयर बबल थे। This show that water contain air, और इससे हमें पता चलता है कि पानी में एयर घुली हुई है, यानी हवा घुली हुई है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, why does hump of cotton shrink in water? ये कहता है कि रुई का एक, अगर हम एक बंडल लें और उसे पानी में फेंकते हैं तो वो भीग करके अपने साइज को कम कर लेता है। ऐसा क्यों होता है? तो चलिए समझते हैं इसको। A hump of cotton wool shrink in water because the air inside wool is driven out by water. जो रुई का कॉटन है और रुई है हमारे पास और उसका टुकड़ा जो है उसको पानी में जैसे हम रखते हैं तो उसके अंदर की हवा पानी के द्वारा सोख ली जाती है, तो इससे उसका साइज क्या हो जाता है, कम हो जाता है। The layer stick together and hence the lump shrink. वो एक दूसरे से जुड़ जाते हैं पानी और रुई, और इसीलिए उसका साइज क्या हो जाता है, कम हो जाता है। The layer of air around earth is known as, यहाँ पर हमने फिल इन the blank वाला क्वेश्चन है, और जो लेयर होती है हमारे एटमॉस्फेयर, जिसे एटमॉस्फेयर कहा जाता है, अर्थ के चारों तरफ एयर की जो लेयर है उसे कहा जाता है atmosphere. Question number seven, the component of air used by green plant to make their food is. यहाँ पर ये पूछता है कि वो पार्ट एयर का जो पौधों द्वारा खाना बनाने के लिए यूज कर लिया जाता है, तो उसका आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड। पौधों का खाना किस गैस की हेल्प से बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से।
List five activities that are possible due to the presence of air. ऐसी पाँच गतिविधियों का नाम बताएँ जो सिर्फ और सिर्फ हवा की प्रेजेंस में हो सकती है। सबसे पहला विनोविंग, मतलब किसी चीज़ को अलग करना, जैसे रेत और धूल को अगर हमने अलग करना है, जैसे हमें अनाज में से भूसा अलग करना है तो हम उसको विनोइंग प्रोसेस कहते हैं। उसमें क्या करते हैं हम, जो हमें साफ करनी है चीज़ उसको चलती हुई हवा के सामने रख देते हैं, उससे हल्की चीज़ें एक तरफ उड़ जाती है और भारी चीज़ें पास में ही कहीं गिर जाती है। रेस्पायरेशन, श्वसन प्रक्रिया, सांस लेने की जो प्रोसेस है, ऑक्सीजन को लेने की और CO2 को बाहर छोड़ने की जो प्रोसेस है उसे कहा जाता है रेस्पायरेशन। ट्रांसपायरेशन, पौधों के जो पत्ते होते हैं उनमें छोटे-छोटे होल्स बने होते हैं और उनमें से पानी जो है एटमॉस्फेयर में जाता रहता है और इस प्रोसेस को कहते हैं ट्रांसपायरेशन। अगली जो प्रोसेस है फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड है। क्लाउड फॉर्मेशन होता है वाटर वेपर से। वाटर वेपर एयर की हेल्प से ऊपर की तरफ उठते हैं और कंडेंस होकर के यानी छोटे-छोटे ड्रॉप्स में बदल जाते हैं और वो छोटे-छोटे ड्रॉप्स बड़ी ड्रॉप बन के क्या बना देती हैं, बादल बना देती हैं। अगली प्रोसेस है फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया, वो प्रोसेस जिससे पौधे अपना खाना बनाते हैं। ध्यान रहे, रेस्पायरेशन और फोटोसिंथेसिस अपोजिट रिएक्शन है। रेस्पायरेशन में हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं और CO2 को बाहर छोड़ते हैं, लेकिन फोटोसिंथेसिस में CO2 को लिया जाता है और O2 को बाहर छोड़ा जाता है। फ्लाइंग ऑफ बर्ड, जो पक्षी तैरते हैं इधर उधर वो भी हवा की वजह से ही तैर पाते हैं, अगर हवा नहीं है तो वो भी नहीं तैर पाएँगे। Question number nine, how do plants and animals help each other in exchange of gases in, in the atmosphere? Atmosphere में गैसेज के आदान प्रदान के लिए पौधे और पक्षी, पेड़ पौधे और एनिमल्स एक दूसरे की हेल्प कैसे करती हैं? In photosynthesis plants take carbon dioxide and give out oxygen. Photosynthesis process जो पौधों में होती है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड यूज कर ली जाती है और ऑक्सीजन को रिलीज कर दिया जाता है। The animals breathe in oxygen in respiration and carbon dioxide is given out. और जो CO2 पौधों ने दी थी उस CO2 को, मतलब ऑक्सीजन जो पौधों ने दी थी वो ऑक्सीजन प्लांट्स और मतलब एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स यूज कर लेते हैं उसका।
और बदले में क्या देती हैं? CO2 देती हैं। यानी पौधों का भोजन CO2 से बनता है और जो एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स देती हैं। और उसी तरह से हमारा जो भोजन है वो O2 की वजह से पच पाता है और वो O2 कौन देता है? प्लांट्स देते हैं। इस तरह से दोनों एक दूसरे का काम कर देते हैं और हम कह सकते हैं this is how plants and animal help each other in exchange of gases in the atmosphere. इस तरह से हम कह सकते हैं कि गैसों के आदान प्रदान के लिए पौधे और एनिमल्स एक दूसरे को हेल्प करती हैं। ओके, मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आए होंगे। अब आप तैयारी कीजिए। Okay, all the best.